Hello friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे ही होंगे। जैसे कि दिवाली की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं और हमने धीरे धीरे अपने घर की सफाइयाँ भी ख़त्म कर ली है और हमने धीरे धीरे दिवाली की शॉपिंग भी करनी शुरू कर दी है। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं कि हम कोई भी त्यौहार या किसी भी पूजा में सबसे पहले हम गणेश जी का आह्वान करते हैं और उसके लिए हम अपने किसी भी पूजन में सबसे पहले हम स्वास्तिक को बनाते हैं। लेकिन क्या होता है कि ज़्यादातर लोगों को स्वास्तिक बनाना नहीं आता है और वो गलत तरीके से स्वास्तिक बनाते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारी पूजा का जो हमें फल है वो हमें पूर्ण रूप से नहीं मिल पाता, क्योंकि हम उसकी शुरुआत ही गलत तरीके से करते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप सही तरीके से स्वास्तिक बनाएं जिससे कि गणेश जी आपके घर पे आएं और आपको पूरी तरीके से सुख समृद्धि से संपन्न करें। तो उसके लिए हमें गणेश जी कैसे सही बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि ज़्यादातर मोस्टली जो लोग हैं वो गणेश जी गलत तरीके से बनाते हैं। वो कैसे बनाते हैं आपने देखा होगा, जब भी गणेश जी बनाते हैं हम इस तरीके से, जो कि हमारा गलत माना जाता है। क्योंकि ये गलत इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें जो है हमारे गणेश जी की जो हम ये लाइंस बनाते हैं वो आपस में इंटरसेक्ट करती हैं, मींस वो कट करती हैं, जो कि हमारे जो ये स्वास्तिक है वो हमारे लिए जो है सही नहीं माना जाता, क्योंकि इसमें हमारी लाइंस कट कर आती हैं। तो ये हमारा जो साइन है ये हमारा गणेश जी का जो है गलत माना जाता है। तो आज मैं आपको सही बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से अपने साइन को सही बनाएं ताकि आपकी पूजा पूरी तरीके से सफल हो। चलिए इसको मैं हटा देती हूँ और आपको सही तरीके से स्वास्तिक बनाना बताती हूँ। तो उसके लिए आपको जो गणेश बनाना है, स्वास्तिक बनाना है गणेश जी का, उसके लिए आपको जो ये वाली जो रिंग फिंगर होती है उसका इस्तेमाल करना है। अब हम गणेश जी बनाएंगे, आप ध्यान से देखिएगा कि हमें कैसे बनाना है। इसके लिए हमें पहले इस तरीके से, अब हम क्या करेंगे, अब हम फिर से एक लाइन खींचेंगे यहाँ पे और इस लाइन से इस लाइन को जोड़ देंगे। अब आपने देखा है कि इसमें मैंने लाइन को बिल्कुल भी आपस में कट नहीं किया है। अब हमारे ये गणेश जी का जो है साइन बना है। अभी ये हमारा जो स्वास्तिक पूरी तरीके से नहीं बना है, हमें थोड़ा सा और बढ़ाना है। इसको बढ़ाने के लिए हम थोड़ा सा इसको इस तरीके से बढ़ाते हैं आगे। आपने, आपके घर में भी कभी पूजा हुई होगी तो आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ जो पंडित जी आते हैं वो इस तरीके से बनाते हैं। ये हमारी जो है थोड़ा सा हमारा ये स्लैंडिंग में बनता है। ये हमारी बनती हैं चार दिशाएं, ताकि हमारे गणेश जी जो हमारे घर आए वो चारों दिशाओं से हमारे घर में प्रवेश करें। और उसके बाद हम लगाते हैं इसके अंदर ये चार डॉट्स। अभी भी हमारा ये स्वास्तिक कंप्लीट नहीं हुआ है। जब तक कि हमारा गणेश जी का पूरा परिवार ना आ जाए तब तक हमारा स्वास्तिक कंप्लीट नहीं होता। उनको परिवार को कंप्लीट करने के लिए हम ये साइड में लगाते हैं। ये इनकी दो पत्नियों की लाइन होती है, एक ये इनकी लाइन हुई उनकी पत्नी एक रिद्धि, और दूसरी लाइन हुई उनकी दूसरी पत्नी सिद्धि की। और उसके बाद लाइन आती है दूसरी उनके एक पुत्र शुभ की और दूसरी लाइन आती है उनके दूसरे पुत्र लाभ की। ये देखिए, ये हमारे गणेश जी अब बिल्कुल संपूर्ण स्वास्तिक बनकर तैयार हो गया है हमारे गणेश जी का। आप जब भी अपने घर में लक्ष्मी पूजन करें या कोई भी आपके घर में जब भी किसी त्योहार पे कोई पूजा हो और जब भी आप स्वास्तिक बनाएं तो आप स्वास्तिक को इसी तरीके से बनाएं ताकि आपको इस स्वास्तिक का आपको पूरा लाभ मिले और गणेश जी आपके घर में चारों दिशाओं से आपके घर में आगमन करें और आपको सुख समृद्धि प्रदान करें। चलिए फ्रेंड्स, मैंने आपको गणेश जी का तो बता दिया कि आप गणेश जी का कैसे आह्वान करेंगे। अब गणेश जी लक्ष्मी जी के बगैर अधूरे हैं, तो हमें लक्ष्मी जी को भी अपने घर बुलाना होता है पूजन के समय पे। तो उनके लिए पूजन के लिए जैसे कि हमें गणेश जी के लिए स्वास्तिक का साइन बनता है, इस तरीके से लक्ष्मी जी को बुलाने के लिए हम लक्ष्मी जी के पैर जो है बनाते हैं या हम मार्केट से रेडीमेड खरीद के लेकर आते हैं। तो हम, मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आप घर पर ही लक्ष्मी जी के पैर बनाकर अपने चौखट पे लगा सकते हैं ताकि लक्ष्मी जी आपके घर पे आ सकें। तो उसके लिए आप बाजार से ना खरीद के घर पे भी ये काम कर सकते हैं। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने लेना है इस तरीके से सिंदूर। उसके लिए हमें लेंगे अपना लेफ्ट हैंड साइड और इसके बाद हमने इसको डिप कर लेना है अपने इस सिंदूर में और इसके बाद हम इसको अपने पेपर के ऊपर छाप लेंगे। इस तरीके से अपने पेपर के ऊपर हम लगा लेंगे। इसी तरीके से अब हम लेंगे अपना दूसरा हाथ और दूसरे हाथ को भी इस तरीके से सिंदूर में डिप करके हम अपना दूसरा पैर बना लेंगे और इसके बाद हम बनाएंगे इनकी लक्ष्मी जी की उंगलियां। ये हमारे लक्ष्मी जी के पैर बन गए हैं। इसको आप अपनी चौखट पर लगाइए तो देखिए कि आप अपने हाथों से जब बनाएंगे तो लक्ष्मी जी प्रसन्न होकर खुद ब खुद आपके घर की तरफ को आगमन करेंगी। चलिए फ्रेंड्स, मेरा अगला हैक होने वाला है इस तरीके के पेन को लेकर। पेन हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल होते हैं, इनका इस्तेमाल हम मल्टी पर्पस तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि हमारा सिक्का ख़त्म होता है तो अक्सर हम क्या करते हैं कि ये पेन का जो पेन को उठा के डस्टबिन में फेंक देते हैं, जबकि ये हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इसका इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं, जैसे कि हम अपने घर में जो छोटी वाली सुइयाँ होती हैं उनको तो हम कहीं भी ऑर्गेनाइज करके रख देते हैं, चाहे छोटी सी डिब्बी हो उसमें आ जाती है। लेकिन इस तरीके की जो बड़ी वाली हमारी जो सुई होती हैं उनको हमें अरेंज करने के लिए या उनको ऑर्गेनाइज करके रखने के लिए हम इस तरीके से या तो कागज़ में लगा के रखते हैं, जो कि हमें संभालने में दिक्कत आती है। तो इन बड़ी वाली सुइयों को अगर आप अपने पेन के रिफिल में डालकर रखेंगी तो ये इजीली अरेंज हो जाएगी। तो इसलिए आप इसको ऊपर से खोलिए और आराम से अपनी ये जो बड़ी वाली नीडल्स हैं उनको आप ऑर्गेनाइज करने के लिए इन पेन का इस्तेमाल कर सकती हैं। ये तो हुआ हमारे पेन का इस्तेमाल। और ये ढक्कन ये भी हमारे बड़े काम का है। इससे रिलेटेड भी मैं आपके साथ दो टिप शेयर करने वाली हूँ कि ये हमारे लिए कैसे फ़ायदेमंद होता है। तो इसका पहला इस्तेमाल तो ये है कि जब भी हम अपने कपड़े वगैरह वॉश करने के बाद सुखाते हैं तो हमें उनको हैंग करने के लिए, ताकि वो हवा में उड़े ना, तो हम क्लोथ क्लिप का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है क्लोथ क्लिप हमारे पास अवेलेबल नहीं होती या इधर उधर होती है, हमें नहीं मिलती है, तो इसकी मदद से हम अपने कपड़ों को भी सुखा सकते हैं।
और इसका एक इस्तेमाल तो हुआ कि हम इससे अपने कपड़ों को सुखा सकते हैं। चलिए इसका दूसरा कौन सा इस्तेमाल है वो भी मैं आपको बता दूँ। चलिए फ्रेंड्स, जब भी हम मार्केट से कोई सामान लेकर आते हैं, जब हम उसको आधे सामान को डब्बे में फिल कर देते हैं और आधा सामान हमें बच जाता है, तो हम उसको सील करने के लिए या तो इस तरीके से सीलर क्लिप का इस्तेमाल करते हैं या किसी और मेथड का इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास कोई भी चीज़ अवेलेबल ना हो तो आप इस पेन की कैप की मदद से भी इसको आसानी से सील कर सकते हैं। तो आप क्या करें, सिंपली इसको इस तरीके से फोल्ड करें और इसको इस तरीके से फोल्ड करके अपनी कैप को लगा दीजिए। ये देखिए, इससे आपका जो पैकेट है एकदम सील हो गया, आपको किसी भी दूसरे सीलर की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और आपके बेकार पड़े हुए पेन के कैप से ही आपका काम बन गया। चलिए फ्रेंड्स, मेरा अगला हैक होने वाला है इस तरीके के टूथब्रश को लेके। जब भी हमें टूथब्रश को हमें लेके जाना होता है बाहर, अगर हम उसको सिंपली इसी तरीके से अपने बैग में रखते हैं तो इसके जो है ब्रिसल्स का ख़राब होने का डर लगा रहता है। ये हमारे किसी भी कपड़े वगैरह के साथ अड़कर ख़राब हो जाते हैं। तो हमें इसको अच्छी तरीके से पैक करना होता है जिससे हम इसको आसानी से सेफली ले जा सकें। वैसे तो इसको ले जाने से रिलेटेड मैंने दो तीन टिप्स पहले भी अपनी वीडियो में शेयर कर रखी है। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही आसान मेथड लेकर आई हूँ जो कि हर घर में अवेलेबल होता है। जब आपके पास कोई भी कुछ ना मिले आपको इसको ले जाने के लिए, तो आप क्या करें, तो इस तरीके से फॉयल रैप के पेपर तो हमारे घर पे इजीली अवेलेबल होते ही हैं। तो आप क्या करें, थोड़ा सा लें फॉयल पेपर और अपने टूथब्रश का ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, इसके जो ब्रिसल्स हैं, इसको आप टूथब्रश की मदद से इजीली पैक कर लें। अब आप इसकी मदद से अपने ब्रश को अपने बैग में डालिए या अपने सूटकेस में डालिए, कहीं भी डालिए, इसकी मदद से आप ले जा सकते हैं। इससे आपके ब्रिसल्स जो हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। चलिए दोस्तों, ये थी मेरी आज की टिप्स। आई होप आपके लिए यूज़फुल रही होंगी। और इनमें से कौन सी आपको टिप या हैक आपको बढ़िया लगा, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए मिलती हूँ नए टॉपिक और नई वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.